नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है उनतीस अगस्त गुरुवार दोपहर सवा बारह बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। सुबह सुबह एसएमएस अस्पताल पहुंचे सीएम शर्मा, करवाया रूटीन चेकअप। राजस्थान में छह विधानसभा सीटों पर उपचुनाव की तैयारियां तेज। सभी टोल्स पर चालू होगा फास्टैग, लगेंगे रेट बोर्ड। congress के लीडर्स ही संभालेंगे हरियाणा में विधानसभा चुनाव का मोर्चा। मुख्यमंत्री bhajanlal sharma आज शाम को होंगे मुंबई रवाना। और अब खबरें विस्तार से सुनिए। राजस्थान के मुख्यमंत्री bhajanlal sharma गुरुवार सुबह जयपुर के सबसे बड़े सवाई मानसिंह अस्पताल में अपना रूटीन चेकअप कराने पहुंचे। इस दौरान एसएमएस मेडिकल कॉलेज के प्राचार्य डॉक्टर दीपक महेश्वरी, अधीक्षक डॉक्टर सुशील भाटी, डॉक्टर मनीष अग्रवाल और गिरधर गोयल के अलावा अस्पताल प्रशासन के अन्य चिकित्सक मौके पर मौजूद रहे। उन्होंने सीएम शर्मा की सिटी एंजियोग्राफी की। चेकअप के बाद जैसे ही सीएम अस्पताल से बाहर आए तो वहां मौजूद लोगों की भारी भीड़ उनसे मिलने पहुंच गई। उन्होंने अपनी अपनी शिकायतें बताई। इसके बाद मुख्यमंत्री भजनलाल ने प्राचार्य दीपक महेश्वरी को कार्रवाई के निर्देश दिए। राजस्थान में छह विधानसभा सीटों पर होने वाले उपचुनाव की तैयारियां तेज हो गई हैं। मुख्य निर्वाचन अधिकारी ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से हुई बैठक में विशेष रूप से मतदान केंद्रों के आवश्यकता अनुसार गठन, नव मतदाताओं का मतदाता सूचियों में पंजीकरण और फिर मतदान के लिए प्रेरित करने, बुजुर्ग मतदाताओं और दिव्यांगजनों के लिए होम वोटिंग की सुविधा को अधिक व्यापक बनाने पर फोकस करने के सुझाव दिए। महाजन ने कहा कि संबंधित जिला निर्वाचन अधिकारी चुनाव से संबंधित सभी जरूरतों का समय पूर्व आकलन कर लें ताकि चुनाव प्रक्रिया का बेहतरीन प्रबंधन हो सके। उप मुख्यमंत्री एवं सार्वजनिक निर्माण विभाग मंत्री दिया कुमारी ने बुधवार को आरएसआरडीसी बोर्ड मीटिंग की अध्यक्षता करते हुए अधिकारियों को प्रदेश के सभी टोल बूथों पर टोल कनेक्शन फास्टैग से करवाने व सभी स्थानों पर रेट बोर्ड लगवाने के निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि टोल बूथों पर फास्टैग लागू होने से आमजन को राहत मिलेगी। उप मुख्यमंत्री दिया कुमारी ने बुधवार को आरएसआरडीसी बोर्ड मीटिंग की अध्यक्षता करते हुए टोल नीति में सुधार के महत्वपूर्ण प्रस्तावों को मंजूरी दी। उप मुख्यमंत्री ने कहा कि टोल नियमों में किए गए इन महत्वपूर्ण परिवर्तनों से टोल संवेदकों में प्रतिस्पर्धा बढ़ेगी। राजस्थान के congress के लीडर्स हरियाणा में चुनावी मोर्चा संभालेंगे। राजस्थान के कई congress नेताओं की ड्यूटी हरियाणा में लगाई जाएगी। गहलोत और sachin pilot को स्टार प्रचारक बनाया जा सकता है, तो वहीं पीसीसी चीफ, नेता प्रतिपक्ष, विधायकों, सांसदों और अन्य नेताओं को राजस्थान से लगती सीटों की जिम्मेदारी दी जाएगी। संगठन महासचिव वेणुगोपाल ने पीसीसी से राजस्थान के नेताओं की सूची भी मंगवा ली है। जल्द ही एआईसीसी की तरफ से नामों की आधिकारिक लिस्ट जारी की जाएगी। विधायकों और सांसदों को लोकसभा और जिले वाइज चुनाव की जिम्मेदारी दी जाएगी, तो अन्य नेताओं को विधानसभा वार लगाया जाएगा। राज्य में गोविंद सिंह डोटासरा, टीकाराम जूली, कुलदीप इंदौरा, राहुल कस्वां, बृजेंद्र ओला, श्रवण कुमार, ललित यादव, मनीष यादव, अनिल चोपड़ा, हरीश चौधरी, अमित चाचान, रूपेंद्र पाल कुन्नर, कृष्णा पुनिया, सुधीन्द्र मुंड, यशवीर सूरा, राजीव चौधरी, विकास चौधरी, नरेंद्र बुडानिया, अभिमन्यु पुनिया, डॉक्टर शिखा मील बराला की हरियाणा में ड्यूटी लगेगी। राजस्थान के मुख्यमंत्री bhajanlal sharma आज सात बजे दो दिवसीय मुंबई दौरे के लिए रवाना होंगे। वे रात साढ़े आठ बजे मुंबई पहुंचेंगे। मुख्यमंत्री कल मुंबई के नरीमन पॉइंट में ट्राइडेंट होटल में Rajasthan curtain raiser and road show कार्यक्रम में शिरकत करेंगे। सीएम वहां प्रेस कॉन्फ्रेंस को भी संबोधित करेंगे। वे वहां उद्योगपतियों से भी संवाद करेंगे। वे इकतीस अगस्त को जयपुर लौटेंगे। राजस्थान में भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने कुचामन डेडवाला जिले में मकराना में क्षेत्रीय प्रबंधक कार्यालय में संविदा कर्मचारी को बानवे हजार रुपए की रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया। ब्यूरो के पुलिस महानिदेशक डॉक्टर रवि प्रकाश मेहड़ा ने बताया कि परिवादी ने ब्यूरो की झुंझुनू इकाई में शिकायत की कि उसकी फर्म की पीएमटी करने की एवज में संविदा कर्मी निजी सहायक विजय सिंह एक लाख रुपए की रिश्वत मांग रहा है। rajasthan vidhan sabha अध्यक्ष वासुदेव देवनानी ने राष्ट्रीय खेल दिवस के मौके पर प्रदेशवासियों को बधाई एवं शुभकामनाएं दी है। उन्होंने संदेश में कहा है कि मानव शरीर को स्वस्थ रखने में खेलों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। खेल मानव शरीर को अनेक तरह से पोषित रखते हैं। खेलों से लक्ष्य प्राप्ति के लिए निरंतर अभ्यास करना सीखा जा सकता है। उन्होंने कहा है कि खेल और शिक्षा से जीवन में सफलता प्राप्त की जा सकती है। राजस्थान में उपभोक्ता मामले विभाग द्वारा चलाए जा रहे कंज्यूमर केयर अभियान में ग्यारहवें दिन 45 फर्मों पर विधिक माप विज्ञान अधिनियम के अंतर्गत कार्रवाई की गई, जिनमें दो फर्मों पर कम माप तोल करने तथा 24 फर्मों पर सत्यापन प्रमाण पत्र एवं सत्यापित बाट माप नहीं पाए गए। टीमों ने फर्मों के विरुद्ध मौके पर ही नोटिस जारी कर साठ हजार पाँच सौ रुपए का जुर्माना लगाया है। कंज्यूमर केयर अभियान 31 अगस्त तक नियमित रूप से चलाया जाएगा। इस अभियान का उद्देश्य व्यापारियों को उपभोक्ताओं के व्यापक हित में सही मापतोल करने के लिए प्रेरित करने के साथ ही उपभोक्ताओं को उनके मूल अधिकारों के बारे में सूचित किए जाने तथा उपभोक्ता शिक्षा का प्रसार करना है। राजस्थान में 2 सितंबर से मूसलाधार बारिश का दौर फिर शुरू होगा। इस बीच हल्की फुल्की बारिश होने की संभावना है। आगामी 2 सितंबर से कोटा, उदयपुर और भरतपुर संभाग में फिर से भारी बारिश का दौर शुरू होने की प्रबल संभावना जताई जा रही है। राजस्थान में इस बार मानसून की बारिश औसत से काफी ज्यादा हो चुकी है। मौसम विभाग के अनुसार आज से 1 सितंबर तक कुछ स्थानों पर बादल की गड़गड़ाहट के साथ हल्की बारिश हो सकती है। इस अवधि में प्रदेश में अधिकतर स्थानों पर मौसम शुष्क रहेगा।
राजस्थान की दिव्यांग गर्भवती महिला के लिए मातृ वंदना योजना के तहत दिव्यांग गर्भवती महिला को अधिक लाभ मिलेगा। दिव्यांग गर्भवती महिला को 1 सितंबर से दस हजार रुपए मिलेंगे। पहले इसी योजना में दिव्यांग गर्भवती महिला को छह हजार पाँच सौ रुपए मिलते थे। इस बार बजट में सरकार ने ये राशि बढ़ाकर दस हजार रुपए कर दी है। ये राशि 40% या इससे अधिक दिव्यांगता वाली गर्भवती महिलाओं को 3 किश्तों में दी जाएगी। इसके तहत आंगनबाड़ी केंद्रों पर पंजीकरण या पहली प्रसव पूर्व जांच पर चार हजार रुपए मिलेंगे। नागौर जिले में पादुकलां थाना पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए अवैध मादक पदार्थ गांजा परिवहन कर रहे एक ट्रक को जब्त किया है। ट्रक में रखे प्लास्टिक के कट्टों में गांजा भरा हुआ है। जब कट्टों की तलाशी ली गई तो पुलिस हैरान रह गई। ट्रक में रखे गांजे की बाजार कीमत करीब सात करोड़ पिछहत्तर लाख रुपए बताई गई है। पुलिस ने माल को जब्त कर लिया है और ड्राइवर व खलासी को गिरफ्तार किया है। राजस्थान के डूंगरपुर में इस साल की तीसरी लोक अदालत का आयोजन 28 सितंबर को किया जाएगा। आगामी राष्ट्रीय लोक अदालत की सफलता के लिए डूंगरपुर जिला मुख्यालय एवं तालुकाओं पर डोर स्टेप काउंसिल शिविर लगाए जा रहे हैं। डूंगरपुर में पंचायत समिति डूंगरपुर में शिविर में जिला विधिक सेवा प्राधिकरण के सचिव ने लोक अदालत में रखे जाने वाले प्रकरण एवं आपसी सुलह समझाइश से निस्तारित होने वाले मामलों के लाभ बताए। राजस्थान के अजमेर जिले के पुष्कर के बांसोली में मानव तस्करी विरोधी इकाई, चाइल्ड हेल्पलाइन, श्रम विभाग व कैलाश सत्यार्थी चिल्ड्रन फाउंडेशन की संयुक्त टीम ने एक कपड़ा सिलाई फैक्ट्री पर कार्रवाई करते हुए सात बच्चों को बाल श्रम से मुक्त कराया है। फैक्ट्री मालिक के खिलाफ बाल श्रम एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। सभी बच्चे बिहार के रहने वाले हैं। राजस्थान के परिवहन एवं सड़क सुरक्षा विभाग ने वाहन के स्वामित्व हस्तांतरण के समय वाहन की भौतिक उपस्थिति की आवश्यकता को समाप्त करने के लिए राजस्थान मोटरयान नियम 1990 में संशोधन करने के लिए ड्राफ्ट अधिसूचना जारी की है। अधिसूचना के अनुसार हितधारकों से 15 दिवस में आपत्ति एवं सुझाव चाहे गए हैं। तय अवधि में प्राप्त आपत्ति और सुझावों पर विचार कर इन नियमों में संशोधन किया जाएगा। विभाग ने बजट घोषणा वर्ष 2024-25 के अनुपालना में आमजन को राहत प्रदान करने के लिए ड्राफ्ट अधिसूचना जारी कर आपत्ति एवं सुझाव मांगे हैं। अरुणाचल प्रदेश में ऑपरेशन अलर्ट के दौरान शहीद हुए राजस्थान के सैनिक नखत सिंह भाटी की पार्थिव देह आज सुबह बाड़मेर के उतरलाई एयरबेस पर पहुंच गई। वहां जालिपा बाड़मेर मिलिट्री स्टेशन की टीम ने उनको रिसीव किया। इसके बाद पार्थिव देह को जालिपा मिलिट्री स्टेशन से सड़क मार्ग से उनके पैतृक गांव ले जाया जा रहा है। वहां राजकीय सम्मान के साथ अंतिम संस्कार होगा। गौरतलब है कि 27 अगस्त को सेना के तीन जवान शहीद हो गए थे। इसमें बाड़मेर के हरसाणी गांव के रहने वाले हवलदार नखत सिंह भाटी भी शामिल थे। भाटी की शहादत की खबर मिलते ही गांव के बाजार बंद हो गए और मातम छा गया। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ।